तो दोस्तों नमस्कार, Rajasthan GK की सीरीज हम कर रहे हैं जिसमें पंद्रह नंबर का हमारा वीडियो होगा। फर्स्ट ग्रेड और second grade के सिलेबस पे आधारित ये सीरीज है। राजस्थान और मुगल संबंध हम पढ़ रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे राय सिंह और अकबर जहांगीर के संबंधों के बारे में। राय सिंह ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति अपनाई थी, हमने पिछले वीडियो में भी देखा था। देखते हैं, राय सिंह जो है वो बीकानेर के राठौड़ राजवंश से संबंधित था। तो राठौड़ राजवंश जो बीकानेर का है उसकी स्थापना करी थी राव बीका ने चौदह सौ पैंसठ में। चौदह सौ पैंसठ में राव बीका ने बीकानेर के राठौड़ राजवंश की स्थापना करी। राव बीका जो है वो राव जोधा के पुत्र थे। बीकानेर के राठौड़ राजवंश की कुलदेवी जो है वो है करणी माता। पंद्रह सौ सत्तानवे में कल्याणमल ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी। ध्यान रखिएगा, कल्याणमल जो है वो राय सिंह के पिता हैं। इन्होंने पंद्रह सौ सत्तर में नागौर दरबार में अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली और बीकानेर के प्रथम शासक थे जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार करी। राय सिंह और पृथ्वीराज को अकबर के दरबार में भेजा गया। अब पढ़ते हैं राय सिंह के बारे में। जन्म हुआ था बीस जुलाई पंद्रह सौ इकतालीस को। पिता का नाम था कल्याणमल। उपाधियों की यदि बात करें तो इनको राव राजा अकबर के द्वारा कहा गया था। राय सिंह जो है बीकानेर का प्रथम शासक था जिसने महाराज और महाराजा धीराज की उपाधियां धारण की थी। राजपूताने का कर्ण कहा है इनको मुंशी देवी प्रसाद ने। मान सिंह के बाद अकबर का दूसरा विश्वास पात्र व्यक्ति था राय सिंह। सैनिक अभियान की बात करें तो अकबर के अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर में जोधपुर का प्रशासक नियुक्त किया था। राय सिंह को जोधपुर का प्रशासक नियुक्त किया गया था अकबर के द्वारा पंद्रह सौ बहत्तर में। पंद्रह सौ तिहत्तर में कल्याणमल की मृत्यु हुई तो बीकानेर का शासक बना। पंद्रह सौ सत्तासी में दत्ताणी का युद्ध हुआ सिरोही के देवड़ा राव सुरतान और राय सिंह के बीच में, जिसमें राव सुरतान को राय सिंह ने हरा दिया। जहांगीर ने पाँच हज़ार की मनसबदारी दी थी राय सिंह को और दक्षिण अभियानों का नेतृत्व राय सिंह को जहांगीर ने सौंपा था। कहते हैं कि जब दक्षिण अभियान के समय गया हुआ था दक्षिण में, तो वहाँ पर एक फोग झाड़ी राय सिंह ने देखी। फोग एक झाड़ी होती है जो मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाती है, बीकानेर के क्षेत्र में जो है आसपास के क्षेत्र वहाँ पर पाई जाती है। और उस झाड़ी को जब राय सिंह ने वहाँ देखा तो अपनी भावना अभिव्यक्ति कुछ इस प्रकार करी थी, तू संदेशी रूकड़ो मैं परदेसी लोग, माने अकबर तेड़िया तू क्यों आई फोग। आगे देखते हैं, सोलह सौ बारह में बुरहानपुर मध्य प्रदेश में राय सिंह की मृत्यु हो जाती है। स्थापत्य कला में राय सिंह का योगदान यदि देखें तो बीकानेर का जो जूनागढ़ है ये पुराने किले की जगह नया किला इन्होंने बनवाया था और करमचंद पंवार के निर्देशन में राय सिंह ने यह किला बनवाया था। दरवाजे के बाहर जयमल और पत्ता की मूर्ति स्थापित करवाई थी। जूनागढ़ में राय सिंह प्रशस्ति लगी हुई है जिसके निर्माणकर्ता जो थे वो जैन मुनि जेता थे।
साहित्य में यदि बात करें तो राय सिंह ने खुद राय सिंह महोत्सव नामक ग्रंथ की रचना करी है और ज्योतिष रत्नमाला की बाल बोधिन नामक टीका राय सिंह ने लिखी थी। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो बीकानेर के राय सिंह के ऊपर। यदि आपको वीडियो ज़रा सा पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर सकते हैं और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe the channel. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।